समस्कार दोस्तों मेरा दाम में विमल सिंग बाला जी स्टेड एड़ा में आपका स्वागत है डियलेट सेकंड समेश्टर फोर समेश्टर से रिलिटेड इसकीम आपकी जारी हो गई है परन्त उसमें बहुत से ऐसी चीजें हैं जो कमिया आपको देखने को मिल नहीं जो कि यह संकेत कर रही है इसकीम कहीं न कहीं ऑफिशल नहीं है या तो परजी है देखे मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा ध्यान से समझेगा मेरा कहने का मतलब यहाँ पर क्या है देखे कुछ समय पहले इन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया था 3 दिसंबर 2022 को इसमें PNP की तरफ से यह क्लियर किया गया था कि जो डेलड की सेकंड समेश्टर की परिक्षा है 19-21 तारीक और चतुर समेश्टर की परिक्षा है 22-24 तारीक को होंगी यह तो सही है कल आपको एक scheme देखने को मिली जिसमें इसी 19 से लेकर के 21 तारीक में 2nd semester की परिक्षा का कारिकरम दिखाए गया और 4th semester की परिक्षा का कारिकरम 22-24 दिखाए गया जोते हैं उन सभी को भी सामिल किया जाता है जो कि इस scheme में सामिल भी नहीं किया गया है और साथी साथ अवसेश के साथ साथ बैक शातर भी सामिल होते हैं वो तो आप यहाँ पर देखी रहे हैं साथी जो भी scheme होती है उसके नीचे आपका सचिव परिछा नमक प्रादिकादी उनके sign होते हैं वो इस scheme और यही scheme अगर आप देखेंगे तो दूसरे समय समस्टर की यहाँ पर भी है वरतमान भारती समाज जानी शेकिंड समय समस्टर की इसमें भी आप नीचे देखेंगे तो सभी batch include किये जाते हैं परंतु यहाँ पर ना तो कोई batch include किया गया है और ना ह scheme को अभी आप एक जो होता है न गोष्णा की जाती है कि आपकी परिक्षा होगी इसके तौर पर नहीं दे सकते हैं यह जरूर हो सकता है कि जो आपकी परिक्षा होगी उसका एक प्रस्ताओ भेजा जाता है जैसे यह scheme जारी की गई और PNP को प्रस्ताओ भेजा गया कि देख इसको जब भी आपका जो PNP सची में वो एप्रूवल देंगे तो इस तरीके का एक नोटिफिकेशन निकलेगा इस नोटिफिकेशन में आपके इस स्कीम के साथ सभी परिक्षा समध्य दिसा निर्देश भी होते हैं जो कि आप इस नोटिफिकेशन में देख रहे हैं और इस तारीक के साथ साथ नीचे वेरिफाई भी होगा और उसके बाद इसी में ही स्कीम अटेच करके दी जाती है यानि कहने का मतलब यह है कि यह स्कीम की तारीक तो सही है इस पुराने नोटिफिकेशन के एकॉर्डिंग परंतु जो स्कीम जारी की गई है अभी परिशन हम प्र पर में जो स्कीम जारी की जाती है उन समय सारणी की बात करें तो यह सही दिया गया है समय सारणी जैसे आपको पता है कि अब आधा गंटा का गैप कर दिया गया है जैसे तीसरा प्रसंपत्र साइंस का आप देखेंगे 20 तारीक को है 10 से 11 बजे तो अगला जो पेपर होगा वो साड़े ग्यारा से ही स्टार्ट हो जाता है, मतलब अगले पेपर के लिए आदा गंटा का गैप होता है, जो एक गंटे वाले पेपर होते हैं, और जो दो गंटे वाले पेपर होते हैं, दस से बारा, उसमें आप देखेंगे तो अगला पेपर पहले दो बज़े से स्टार दिया गया है तो देखे मेरे according scheme मेरे भ्यात ध्यान से समझेगा कि scheme की जो समय सार्णी है कि इस इन तारीक को परिक्षा होगी ये बिल्कुल सही है परन्तु ये जो scheme जारी की गई है इसको मान कर आप अपनी तैयारी ज़रूड कर सकते हैं कि परिक्षा अपनी तारीक में हो गई आज नहीं तो कल आपको ऑफिशल देखने को मिल जाएगी और न्यूस्पेपर में भी आपको देखने को मिल जाता है अगले दिन जब भी परिक्षा का जो समय साणी वो जारी हो जाती है तो अभी इसको मान करके आप तैयारी जरूर कर सकते हैं पर official रूफ से अगर कोई notification आएगा तो मैं आपको सूचित अवश्च करूंगा ताकि आप प और आल अपडेट में वीडियो पसंद है लाइक कीजेगा और लोग साथ शेर कीजेगा मिलते हैं अगले अपडेट में तब तक के लिए नमस्कार जैहिए